Hello friends, welcome to our यूट्यूब चैनल। तो उम्मीद है सभी लोग अच्छे होंगे और सभी की स्टडी अच्छी चल रही होगी। तो आज का जो हमारा टॉपिक है, पहला वीडियो है इसका ट्रिग्नोमेट्री, त्रिकोणमिति बोलते हैं हिंदी में, इंग्लिश में ट्रिग्नोमेट्री बोलते हैं। तो इसका जो हम आज आपको बेसिक इंट्रोडक्शन कराएंगे, इसका कॉन्सेप्ट समझाएंगे कहाँ से क्या आता है और ये साइन कॉस टेन थीटा जो भी है ये सब क्या होता है, इसके बारे में आपको जानकारी देंगे। बहुत लोगों को बड़ी इरिटेट करने वाली चीज़ लगती है, लेकिन हमारी कोशिश यही रहेगी कि आपको इस तरह से सिखाएंगे कि आपको ये बिल्कुल बहुत ज़्यादा इजी लगे। तो कोशिश यही रहेगी। बाकी अगर वीडियो प्ले किया है तो पहले उसे लाइक कीजिए, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया उसे कीजिएगा अभी, और चैनल सब्सक्राइब करके आप जो है बेल आइकन पे ऑल पे क्लिक करेंगे तभी आपको नोटिफिकेशन चैनल की मिलती रहेंगी। और हम अभी इंग्लिश का भी स्टार्ट कर रहे हैं, अपने एक वीडियो इंग्लिश का डाल रखा है, अभी सेकंड वीडियो है जो इसमें आपको हम सेंटेंस के टाइप बताएंगे, तो वो भी वीडियो आपका जल्दी आ जाएगा, इसके बाद ही आएगा। तो आज का टॉपिक है जो वो त्रिकोणमिति। तो चलिए शुरू करते हैं। और उससे पहले आपने अगर हमारे इसके पहले के वीडियो जो हमने बनाए हैं रेखा गणित और भी सब्जेक्ट के तो नहीं देखे हैं तो चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर देख लीजिए, हम आपको यहाँ पर फोटो दे देते हैं तो आप उसमें जाके देख सकते हैं चैनल की प्लेलिस्ट। तो सबसे पहले समझते हैं कि त्रिकोणमिति का कॉन्सेप्ट आखिर आता कहाँ से है, किस तरह से आता है। सबसे पहले त्रिकोणमिति को समझने के लिए त्रिभुज को समझना जरूरी है। ट्रायंगल्स के बारे में थोड़ी सी जानकारी आपको बेसिक जानकारी होनी चाहिए, क्योंकि ये जो त्रिकोणमिति है वो पूरी समकोण त्रिभुज पर बेस्ड होती है। तो समकोण त्रिभुज और त्रिभुज क्या है ये मैंने आपको पहले ही एक वीडियो में समझा दिया था, रेखागणित की क्लास में मैंने आपको बता रखा है, पहले भी सारे त्रिभुजों के बारे में आपको जानकारी दे रखी है। तो वहाँ पर आप जाके रेखागणित की प्लेलिस्ट में आप त्रिभुज वाले वीडियो को प्ले कर सकते हैं, जाके उसमें देख सकते हैं। और सबसे पहले तो बात करेंगे इसमें त्रिभुजों के बारे में। तो त्रिभुजों में एक त्रिभुज होता है आपका समकोण त्रिभुज। जब कोणों के आधार पर त्रिभुज की बात होती है तो एक उसमें आता है समकोण त्रिभुज आता है। तो उसी को लेकर एक त्रिकोणमिति का जो पूरा बेस है आपका, त्रिकोणमिति यानी ट्रिग्नोमेट्री जो है वो पूरी इसी पर बेस्ड है। और तो ट्रिग्नोमेट्री का कॉन्सेप्ट जो है इसमें भी आ, जो है समरूपता से आया है, सिमिलरिटी से आया है। सिमिलरिटी का भी मैंने आपको वीडियो ऑलरेडी बना दिया है, उसे भी आप देख सकते हैं, समझ सकते हैं, वहाँ से जाके पूरा अच्छे से आपको मैंने पूरा बताया है। तो त्रिकोणमिति में जो समरूपता का उपयोग जो है स्टार्टिंग से ही होता है, इसके बाद कहीं नहीं, लेकिन समझाने के पर्पज से है। तो समरूपता का एक नियम होता है, समरूपता का नियम ये होता है कि अगर कोई दो, मान लीजिए हमारे पास ऐसे दो ट्रायंगल हैं, कोई ज़रूरी नहीं कि वो यही हों, या हम समकोण त्रिभुज ही ले लें, दो इस तरह से हमारे पास कोई त्रिभुज हैं, तो उनमें क्या होता है कि संगत भुजाएं जो होती हैं, मतलब ये वाली और ये वाली, इसकी ये वाली और ये वाली और ये वाली। तो संगत भुजाओं के जो अनुपात होते हैं वो क्या होते हैं, बराबर होते हैं। तो वहीं से इसका कॉन्सेप्ट लिया है कि यहाँ पर भी इस समकोण त्रिभुज में क्या होता है, भुजाओं के अनुपात ही लिए जाते हैं। जो भुजाओं के अनुपात होते हैं वही लिए जाते हैं। तो सबसे पहले हम थोड़ा समकोण त्रिभुज को जान लेते हैं, समरूप समरूपता से इसका कॉन्सेप्ट उठाया है। इसके बाद आप जानते हैं समकोण त्रिभुज की, समकोण त्रिभुज की क्या विशेषताएं होती हैं। तो समझते हैं समकोण त्रिभुज क्या होता है, समकोण त्रिभुज की क्या विशेषताएं होती हैं, थोड़ा समकोण त्रिभुज को जान लेते हैं। इसके बाद हम आपको त्रिकोणमिति पे लेकर आएंगे, क्योंकि त्रिकोणमिति इसी का आधार। तो जब तक किसी चीज़ का आपको बेसिक नहीं पता होगा तो उसको पढ़ने का कोई फ़ायदा नहीं रहता, क्योंकि आपको आगे की चीज़ें भी क्लियर नहीं आती हैं जब तब तक। तो समकोण, समकोण, समकोण त्रिभुज यानी इंग्लिश में इसे बोलते हैं right angle triangle. Right angle triangle. थोड़ा सा राइटिंग गड़बड़ हो रहा है। इसमें क्या होता है कि एक त्रिभुज, त्रिभुज में एक ऐसा त्रिभुज जिसमें एक कोण 90 डिग्री का होना चाहिए। समकोण त्रिभुज ऐसा त्रिभुज होता है जिसमें एक कोण क्या होता है, 90 अंश का। तो यहाँ पे देखेंगे एक कोण क्या होता है, 90 अंश का होता है। फिर इसमें जो आपकी सबसे नीचे वाली लाइन होती है उसे बोलते हैं आधार, यानी कि बेस। तो जैसे किसी भी चीज़ के नीचे क्या होता है, बेस ही तो होता है, नीचे, नीचे वाली चीज़। मतलब जैसे मैं ज़मीन पे खड़ा हूँ, आप लोग ज़मीन पे, हम लोग सब लोग चलते हैं तो क्या बोलते हैं, भूमि आधार है, यानी कि बेस है हमारा, तो वही क्या है, बेस हो गया। लंब क्या होता है, ये जो लाइन जो सीधे जो 90 डिग्री का एंगल बनाने में मदद कर रही है इस टाइप से, इसे बोलते हैं लंब, ठीक है। जो, जो रेखा या जो लाइन जो होती है जिससे, जिसकी मदद से 90 डिग्री का कोण बनता है उसे बोलते हैं लंब। तो ये हो जाएगा आपका लंब यानी कि परपेंडिकुलर। इसके बाद एक आता है, ये होता है ढाल, ठीक है। तिरछी रेखा होती है इस टाइप से, थोड़ा सा ऐसे करके तिरछे में आती है, और ये क्या होता है, कर्ण होती है, इंग्लिश में बोलते हैं हाइपोटेनस, ठीक है। और इसी में ये वाली जो त्रिभुज में ये वाली जो लाइन है, कर्ण है, ये सबसे बड़ी रेखा होती है। किसी समकोण त्रिभुज की सबसे बड़ी जो रेखा होती है, सबसे, या कह सकते हैं सबसे बड़ी भुजा, सबसे बड़ा रेखाखंड जो होता है वो क्या होता है, वो होता है कर्ण, ठीक है, याद रहेगी ये चीज़। तो इसमें क्या हो गई, आपकी तीन चीज़ें हो गई, लंब हो गया समकोण त्रिभुज में, लंब और आधार, लंब आधार कर्ण। और इंग्लिश में अगर इसको लिखेंगे तो आप शॉर्ट में लिख ले रहे हैं क्योंकि काफ़ी लंबे है, तो लंब का हो जाएगा बेस बी, आधार का हो जाएगा परपेंडिकुलर पी और कर्ण का एच, ठीक है, इसकी तीन के ये चलते हैं। अब ये तीन के, ये हमने इसलिए बताया है कि इन्हीं तीन से जो आपका जो कॉन्सेप्ट होता है ट्रिग्नोमेट्री का, वो यहीं से ही उठता है। कहाँ से? इन तीन, यानी कि इन तीन भुजाओं को बारी बारी से अनुपात में जब लिखा जाता है, जैसे समरूपता में भुजाओं के अनुपात होते हैं, सेम उसी तरह से इसमें भी जब इन भुजाओं के अनुपात अलग अलग करके लिखे जाते हैं तो वही क्या होते हैं आगे आपके त्रिकोणमिति अनुपात sine cos tan cosec sec cot, ये छह अनुपात बनते हैं।
थोड़ा सा
आपको बेसिक समझा दे रहे हैं, थोड़ी सी चीजें जिनको आपको इस त्रिकोणमिति में आपको ध्यान रखनी होती है उनके बारे में बात कर ले रहे हैं। तो देखिए जो यहाँ पर आपका त्रिकोणमिति अनुपात है आपके कौन से, sine cos tan cosec sec और कॉट, ठीक है, ये छह ही होते हैं। ये छह जो हैं आपके, सबसे पहले क्या होता है, एंगल जरूर होगा, थीटा मतलब कोई भी कोण, थीटा फाई, इसमें जरूर आपको लगाना होगा थीटा फाई या कोई भी डिग्री, कोई पैंतालीस तीस, मतलब कि ये त्रिकोणमिति छः के छः अनुपात जो होते हैं वो कभी भी बिना एंगल के नहीं लिखे जाते हैं, तो आप सिंगल इस तरह से नहीं लिख सकते किसी को भी, ठीक है, साथ में कुछ ना कुछ आपको एंगल देना होता है। अगर आपको फॉर्मूला याद करना है, सीधे ऐसे नहीं है साइन बराबर लंब बटे कर्ण, इस तरह से नहीं है, साइन थीटा बराबर साइन फाई बराबर, इस तरह से लिखना होता है। नंबर दो, कभी भी आप जो होता है कि अगर किसी के ऊपर किसी का वर्गमूल ले रहे हैं, वर्ग कर रहे हैं या घन ले रहे हैं, मतलब स्क्वायर कर रहे हैं, क्यूब कर रहे हैं, तो इस टाइप से जैसे हम इसका क्यूब कर रहे हैं साइन का, तो हम इसको साइन थीटा और क्यूब जो है वो थीटा के ऊपर ना लगा के इसके ऊपर लगाएंगे। यानी कि जब आप किसी का वर्ग घन जो भी करते हैं तो किस, तो जो त्रिकोणमितीय अनुपात होते हैं, त्रिकोणमितीय अनुपातों के ऊपर ही घात लगाई जाती है, ना कि कोण के ऊपर। अगर आप इस तरह से लिखते हैं तो ये तरीका सही है। अगर आपने इस तरह से लिखा है साइन थीटा का क्यूब, साइन थीटा क्यूब, तो ये तरीका आपका गलत है। हमेशा जो घात होती है वो इनके ऊपर ही लगती है, किनके, त्रिकोणमितीय अनुपातों के ऊपर ही लगती है। त्रिकोणमितीय अनुपात किस प्रकार से बनते हैं अभी मैंने बता दिया। अब हम इसके बात करते हैं इनके फॉर्मूलों की, थोड़ी सी यही बेसिक जानकारी थी, ये ध्यान रखना जरूरी होता है। तो अब हम सीधे फॉर्मूला देखते हैं, आपको इंग्लिश वाले और हिंदी वाले दोनों तरह के फॉर्मूले आपको समझाते हैं। तीन जो फॉर्मूले बनते हैं सब, तो वो बनते हैं आपके एक सिंपल फॉर्मूला। जैसे हम आपको बता दें कि अगर हमने अभी आपको बताया तो था, लेकिन अगर जैसे कर्ण को हम कर्ण, लंब और आधार, इन तीन के ही जो अनुपात होते हैं, इन तीन के ही अनुपातों को बारी बारी से लिखने से ये आपके छह के छह जो है फॉर्मूले बन जाते हैं। इसका शॉर्टकट तरीका है आपका लाल बटे कक्का, ठीक है, बहुत लोगों ने पढ़ा होगा इसको, इसके बारे में। तो ये होता है ऊपर वाला साइन, ये हुआ कॉस, फिर हो जाएगा टेन, हो जाएगा कॉसेक, सेक और कॉट। इसका मतलब क्या है कि साइन का फॉर्मूला लिखना होगा, यानी साइन थीटा का फॉर्मूला लिखना होगा। थीटा लगा दे रहे हैं वरना आपको थोड़ी सी कंफ्यूजन होती है। ये याद रख, करने के लिए आप साइड में इसको नोट कर लें जब भी ट्रिग्नोमेट्री का आपको क्वेश्चन मिले। तो इसमें क्या है, लंब बटे कर्ण वो हो जाएगा साइन का फॉर्मूला, क्लियर। कॉसेक का फॉर्मूला हो जाएगा कर्ण बटे लंब, कॉस का फॉर्मूला हो जाएगा आधार बटे कर्ण, और सेक का फॉर्मूला हो जाएगा कर्ण बटे आधार। ऐसे ही टेन टेन का फॉर्मूला हो जाएगा, यानी कि टेन थीटा का फॉर्मूला जो है वो हो जाएगा लंब बटे आधार, और कॉट थीटा का हो जाएगा आधार बटे लंब। तो अगर हम इसका फॉर्मूला लिखेंगे साइन थीटा का, तो साइन थीटा का फॉर्मूला हो जाएगा लंब बटे लंब बटे कर्ण, लंब बटे कर्ण। और सेम इसी तरह से अगर हम कॉसेक का लिखना चाहें, इसका उल्टा कर दें, कॉसेक थीटा बराबर क्या हो जाएगा, कर्ण बटे लंब, कर्ण बटे लंब। ऐसे ही अगर कॉस का लिखेंगे फॉर्मूला तो हो जाएगा कॉस थीटा बराबर आधार बटे आधार बटा कर्ण। ऐसे ही अगर टेन का फॉर्मूला लिखेंगे तो हो जाएगा टेन थीटा, सॉरी पहले लिख लेते हैं, इससे पहले हम लिखेंगे सेक, वो सेक थीटा का लिखते हैं फॉर्मूला, तो सेक थीटा का फॉर्मूला हो जाएगा कर्ण बटे आधार। यानी कि अगर हमें ऊपर वाले का फॉर्मूला पता है, इन तीन का फॉर्मूला अगर हमें मालूम है तो हम इन तीन का भी फॉर्मूला निकाल सकते हैं। सेम जैसे अगर हम इनके तीन की अगर तीनों की वैल्यू आपको पता है तो डायरेक्ट आप इसकी भी वैल्यू निकाल सकते हैं। क्या करना होता है, साइन की वैल्यू पता है तो उल्टा कर देंगे, कॉस की वैल्यू बन जाएगी, कॉस की वैल्यू पता है तो वो सेक की वैल्यू बन जाएगी, उल्टा कर देंगे, टेन की वैल्यू पता है तो वो कॉट की हो जाएगी। ऐसी कॉसेक की वैल्यू का उल्टा कर देंगे साइन बन जाएगा, सेक की उल्टा कर देंगे कॉस बन जाएगा, और कॉट का उल्टा कर देंगे तो टेन बन जाएगा। सिंपल है, बस इतना ही याद रखना होता है आपको। अगर हम टेन का फॉर्मूला देखें तो आपका टेन थीटा बराबर हो जाएगा लंब बटे लंब बटे आधार, क्या हो जाएगा, लंब बटे आधार। अगर कॉट का फॉर्मूला देखें, अगर कॉट को देखेंगे तो कॉट क्या हो जाएगा, कॉट थीटा बराबर हो जाएगा आधार बटे आधार बटे लंब। कॉट थीटा हो जाएगा, कॉट थीटा हो जाएगा आपका आधार बटे लंब। अगर हम इंग्लिश का इसका फॉर्मूला देखें तो देखो कर्ण को आप लिखते हैं एच लिखते हैं हाइपोटेनस, लंब को आप क्या लिखते हैं परपेंडिकुलर, और आधार को यानी कि इसको बेस, इस क्या लिखते हैं बेस लिखते हैं। तो लंब है, लंब को क्या लिखेंगे पी, आधार को क्या लिखेंगे बी, और इसको पी बी और फिर पी, मतलब वही बी, और कर्ण को क्या लिखेंगे एच एच और आधार है, आधार का मतलब B, okay, P B P और एच एच बी, इस तरह से याद है। ये इंग्लिश के लिए है, यानी कि यहाँ पे हो जाएगा परपेंडिकुलर, लंब है क्या है परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस, ठीक है, शॉर्ट में लिख रहा हूँ। सेम ऐसे ही कर्ण का हो जाएगा हाइपोटेनस अपॉन परपेंडिकुलर। तो इसी तरह से हम बाकी फॉर्मूले भी इसके लिख लेंगे। आप इंग्लिश मीडियम से जो भी हैं उनके लिए इस तरह से आप याद रखने के लिए इसका हो जाएगा ऊपर साइन कॉस और टेन, ऊपर से चलेंगे तो Sin_cos_tan चलेगा, नीचे से चलेंगे तो कॉसेक सेक और कॉट चलेगा, ठीक है। याद करने के लिए ये दोनों चीज़ें आप रख सकते हैं, हिंदी मीडियम वाले ये और इंग्लिश मीडियम के लिए ये वाली। अब हम इसके बात करते हैं, अगर Sin_cos_tan इनका जस्ट अगर डायरेक्ट उल्टा कर देंगे तो किस तरह के फॉर्मूले बनते हैं, वो भी आपका आता है। जैसे अगर आपको साइन की वैल्यू पता है, डायरेक्ट कॉसेक की निकालनी है तो कैसे निकालेंगे। तो उसे शुरू करने से पहले हम आपको सबसे एक इंपॉर्टेंट चीज़ बताते हैं कि आप जो भी त्रिकोणमिति में आप जो भी एंगल को कंसीडर करते हैं, यानी कि जो भी एंगल आप लेते हैं उस एंगल के सामने की जो भुजा होती है, साइड होती है, जो भी हो, बोलते हैं आप, वो क्या होती है, वो होती है परपेंडिकुलर, यानी कि लंब। क्या होती है, परपेंडिकुलर होती है। जैसे अगर आपने मान ली एक वो तो बना हुआ है, अगर हम ऐसे एक आपको एक और ले लें, यहाँ पे तीस अंश का यहाँ पे कोण ले लिया, ठीक, और एक ले लिया हमने यहाँ पे पैंतालीस अंश का कोण, ये तीस का हो गया, ये पैंतालीस का हो गया। आपसे अगर कह रहा है साइन तीस का और कॉस पैंतालीस का, ठीक, इन दोनों की भाई वैल्यू निकालनी, डायरेक्ट आपको निकालनी है, मालूम फॉर्मूले से निकालनी है। तो क्या करेंगे, तो देखिए यहाँ पे एक बार आपको तीस एंगल को कंसीडर करना है और एक बार पैंतालीस को। तो भाई जब तीस कंसीडर करेंगे तो ए वाली भुजा आपके लिए क्या हो जाएगी, लंब हो जाएगी, और ये वाली क्या आपके लिए क्या हो जाएगी, लंब, और ये वाली हो जाएगी आधार। जब हम 45 एंगल को कंसीडर करेंगे, जब हमें कॉस 45 का मान निकालना होगा तो 45 एंगल को जब कंसीडर करेंगे तब अब ये वाली भुजा हमारे लिए लंब हो जाएगी और ये वाली क्या हो जाएगी, आधार। अब पूछ लो कहें कर्ण क्या क्या, तो भाई कर्ण अपनी जगह पे रहती है, जो हाइपोटेनस होता है वो अपनी जगह पे ही रहता है, कर्ण चेंज नहीं होता, केवल एंगल्स के हिसाब से ये वाली वैल्यूज जो होती हैं वो चेंज होती रहती हैं। जो भी एंगल आप कंसीडर करते हैं उसके अकॉर्डिंग ये वाली आपकी जो है लंब और आधार की वैल्यू जो है वो चेंज होती रहती हैं। इसलिए कभी देखना कि मैक्सिमम क्वेश्चन अगर इस तरह से आते हैं तो उनमें लंब आधार की वैल्यू चेंज होती है, इसी वजह से होती है क्योंकि जो भी आप एंगल लेते हैं उसके जस्ट सामने की जो भुजा होती है वही क्या होती है, लंब कहलाती है। अब डायरेक्ट वाले फॉर्मूले आपको बता देते हैं सीधे किस तरह से आपको, क्योंकि ये सबसे सिंपल और सबसे बेसिक फॉर्मूले हैं। तो हो जाएगा साइन थीटा साइन थीटा बराबर हो जाएगा one upon cosec theta. Sine cosec का उल्टा होता है, अगर हम कॉसेक का फॉर्मूला लिखेंगे तो क्या लिखेंगे, कॉसेक थीटा बराबर हो जाएगा one upon sine theta, cosec theta बराबर हो जाएगा one upon sine theta. Same ऐसे ही लिखेंगे कॉस थीटा का, तो कॉस थीटा बराबर हो जाएगा वन अपॉन सेक थीटा, और सेक थीटा बराबर क्या हो जाएगा, सेक थीटा बराबर हो जाएगा वन अपॉन कॉस थीटा। ठीक, ऐसे सेम लिखेंगे टेन थीटा का formula, tan theta is equal to हो जाएगा one upon tan theta is equal to हो जाएगा वन अपॉन कॉट थीटा बराबर ये हो जाता है डायरेक्ट इसको लिखेंगे, अगर कॉट का फॉर्मूला लिखेंगे तो क्या हो जाएगा वन अपॉन टेन थीटा। ठीक, अब एक अब फॉर्मूला इसका टेन थीटा का आता है आपका, इसी में टेन थीटा का एक फॉर्मूला होता है, वो होता है साइन थीटा बटे कॉस थीटा। जब साइन और कॉस, जब क्वेश्चन में आपको साइन और कॉस की वैल्यू अगर दे रखी हो और डायरेक्ट आपको टेन की वैल्यू निकालनी हो, साइन कॉस की वैल्यू दे रखी है और डायरेक्ट आपसे टेन की वैल्यू निकालने के लिए कह रहा है, तो आप ये वाला फॉर्मूला यूज में ले सकते हैं। अगर इसी में हम आपको कॉट का फॉर्मूला बनाएंगे तो क्या हो जाएगा, ये साइन कॉस पलट जाएंगे तो क्या हो जाएगा, कॉस थीटा बटे साइन थीटा हो जाएगा। ठीक है, साइन थीटा बटे कॉस थीटा ये हो जाएगा। आई होप, मुझे उम्मीद है आपको ये समझ में आया होगा बेसिक। और फिर से हम आपको बता दें कि ये जो ट्रिग्नोमेट्री है पूरी इस समकोण त्रिभुज पे बेस्ड होती है, जिसमें आपका लंब कर्ण आधार होता है, लंब वह भुजा होती है जिसका एंगल हम कंसीडर करते हैं। जैसे हमने यहाँ थीटा एंगल है तो थीटा के सामने का अभी लंब है, अगर हम फाई एंगल कंसीडर करेंगे यानी फाई एंगल पे वैल्यू निकालनी होगी तो फाई वाला लंब हो जाएगा और इधर वाला आधार हो जाएगा। ठीक, क्लियर हुआ? बेस और परपेंडिकुलर अकॉर्डिंग टू एंगल, अ, जो है वो चेंज होते रहते हैं। तो चलिए अब आपको इसी वीडियो में हम आपको बताते हैं पाइथागोरस प्रमेय के बारे में। पाइथागोरस प्रमेय का जो है हम टॉपिक क्यों लेकर आए हैं ये भी आपको बता रहे हैं। क्यों? क्योंकि जब आपको क्वेश्चन आते हैं ट्रिग्नोमेट्री में, बेसिक लेवल के क्वेश्चन होते हैं ट्रिग्नोमेट्री में, जो बेसिक लेवल के क्वेश्चन होते हैं उनमें क्या होता है कि इस तरह के जो क्वेश्चन आने लगते हैं कि लंब कर्ण आधार में से कोई एक चीज़ नहीं होती है, वो आपको निकालनी होती है, तब आपको ज़रूरत पड़ती है पाइथागोरस प्रमेय की। लंब कर्ण आधार में से कोई एक चीज़ जब नहीं होती है तो उसका उपयोग जो निकालने के लिए हमें क्या करना होता है, पाइथागोरस प्रमेय वाला सूत्र का उपयोग करना होता है। ये बहुत सिंपल होती है। इसमें क्या होता है, इसमें कर्ण का स्क्वायर बराबर लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर। सिंपली बोलें तो जो पाइथागोरस प्रमेय होती है उसमें हाइपोटेनस का square equal to perpendicular square plus base square होता है। ओके, अगर इसको ऐसे लिखेंगे तो एच स्क्वायर इक्वल टू हो जाएगा पी स्क्वायर प्लस और बी स्क्वायर। क्लियर हुआ?
अगर ये आपको बोला जाए कि लंब और आधार में से जब कोई निकालना हो तब कैसे निकालेंगे, तब क्या करना होता है, बस आपको लंब जो है यानी परपेंडिकुलर को एक साइड में ले आना है, तो कर्ण को दूसरी साइड ले जाके भेज देना होता है और माइनस कर देना होता है आधार में से। क्लियर हुआ? अब आपको आधार निकालना हो, अगर क्या निकालना हो, आधार अगर निकालना हो तो कैसे निकालेंगे, तो आधार निकालने के लिए हमें क्या करना होता है, कर्ण में से आपको लंब को माइनस कर देना है। क्लियर? अगर आधार निकालना हो तो कर्ण में से लंब को माइनस कर देंगे और लंब निकालना हो तो कर्ण में से आधार को माइनस कर देंगे। और मेन जो आपकी पाइथागोरस प्रमेय होती है वो ये वाली है, कर्ण का स्क्वायर किसी भी समकोण त्रिभुज में, ये भी ध्यान रखेंगे ये समकोण त्रिभुज में ही लगती है, किसी और त्रिभुज में नहीं उसका उपयोग कर सकते हैं आप। तो किसी समकोण त्रिभुज में कर्ण का स्क्वायर बराबर लंब स्क्वायर प्लस आधार स्क्वायर, ठीक है, कर्ण का वर्ग लंब का वर्ग का और आधार के वर्ग के योग के बराबर होता है। इसी में एक क्वेश्चन आपका कंपटीशन में निकलता है या बहुत से एग्जाम में पूछ लिया जाता है, डायरेक्ट भी पूछ लिया जाता है। आपको भुजाएं दे रखी होती हैं, इस तरह से दे देते हैं तीन चार पाँच, इस तरह से आपको भुजाएं या कोई और डिजिट दे देते हैं और पूछते हैं कि क्या इनसे एक समकोण त्रिभुज संभव है, क्या इनसे एक समकोण त्रिभुज संभव है। तो भाई समकोण त्रिभुज संभव होने के लिए इसमें से किसी एक भुजा को आप जैसे इसको कर्ण मान लो, ठीक है, सबसे बड़ी भुजा है तो उसी को हम कर्ण मान ले रहे हैं, क्योंकि किसी भी समकोण त्रिभुज में सबसे बड़ी भुजा क्या होती है, कर्ण होती है। तो भाई सबसे बड़ी जो डिजिट है पाँच, इसको हम बोल देना कर्ण है, मान लिया कर्ण है तो कर्ण का स्क्वायर कर देंगे। फिर इन दोनों को लंब स्क्वायर आधार का इसका स्क्वायर कर लो भाई, कर लो, कर लें, इसका हो जाएगा पच्चीस आ जाएगा, इसका कितना आ जाएगा सोलह आ जाएगा, इसका कितना आ जाएगा नौ आ जाएगा, तो ये भी पच्चीस है, ये भी पच्चीस, यानी कि दोनों साइडें आपकी बराबर हैं। हाँ, इनसे आपका जो है समकोण त्रिभुज बन सकता है, यानी कि आपको जो डिजिट दे रखी है उनको सबसे बड़ी जो डिजिट होगी उसको आप कर्ण मान लेंगे, क्योंकि समकोण त्रिभुज जो होता है उसमें कर्ण सबसे बड़ी भुजा होती है, उसका स्क्वायर और बाकी उन दोनों को जोड़ देंगे, जो आपकी दूसरी संख्या और दो संख्याएं बचेंगी उनका स्क्वायर करके दूसरी तरफ उनको जोड़ देंगे। और अगर दोनों साइडें आपकी बराबर आ रही हैं, दोनों साइडें इधर उधर किसी को घटाना नहीं ले जाके, दोनों साइडें अगर बराबर यानी एल एच एस और आर एच एस आपका इक्वल आ रहा है, it means ये एक राइट एंगल ट्रायंगल को फॉर्म कर रही हैं। ओके, अब हम इसमें आपको क्वेश्चन करवाते हैं, एक आपको एग्जांपल करवाते हैं, इसके बाद हम आज ये वीडियो एंड कर देंगे। इसके बाद हम और जो नेक्स्ट पार्ट आपका आएगा उसमें आपका स्क्वायर रिलेशन हो गए और सूत्र हैं। ट्रिग्नोमेट्री में सूत्र ही सूत्र हैं, सूत्रों की भरमार है, सूत्र बहुत सारे हैं, लेकिन कोई भी ऐसा सूत्र आपको नहीं बताएंगे जो आपको हार्ड लगे। ओके, सब आपको सिंपली वे में समझाएंगे।
तो इसी वीडियो में हम आज आपको एक क्वेश्चन करवा रहे हैं जिसमें आपका साइन कॉस टेन और जो एंगल वाला जो मैंने आपको जो चीज़ बताई थी वो इसमें यूज होगी। तो इसमें देखेंगे, क्वेश्चन को देखते हैं। एक एबीसी त्रिभुज है, उन्होंने कहा ये समकोण त्रिभुज नहीं है, अभी नहीं बोला, केवल बोला है कि एबीसी एक ट्रायंगल है। तो भाई एबीसी एक ट्रायंगल है, अभी ट्रायंगल हम लिखेंगे नहीं, उसमें डिजिट ट्रायंगल हमारा बना हुआ है पहले से ही। तो ट्रायंगल को देखते हैं, तो सी इसमें नब्बे अंश का कोण है, तो भाई नब्बे अंश वाला उसको सी लिख दो, ठीक है। अब लिखेंगे, अब कह रहा है कि बी सी दस है और सी ए क्या है, चौबीस है। तो इसमें से आप क्या करेंगे, ए इसको ए लिख दें, इसको बी लिख दें, चाहे इसको ए लिख दें इसको बी लिख दें, कोई फर्क नहीं पड़ता उससे। बोल रहा है कि सी ए निकालो, तो सी के सी ए चौबीस है, यानी कि जो आपका लंब है वो कितना है, चौबीस है। इसके बाद आपका आधार बी सी, ये क्या है, आधार है, वो कितना है, वो आपका है दस। आपके पास लंब है, आधार है। अब क्वेश्चन में आगे बोला कि कर्ण ज्ञात करो और sine A cos A tan A sine B cos B tan B भी ज्ञात कीजिए। तो अब इसमें हमारे पास लंब है, लंब क्या है हमारा, लंब है सी ए, वो सी ए वो कितना है चौबीस। आधार हमारा कितना है, आधार है बी सी और वो है दस, आधार बी सी ए वो कितना है दस। क्लियर। अब हमें निकालना है ए, ए बी निकालना है, क्या निकालना है, तो यहाँ लिखेंगे पाइथागोरस प्रमेय से ए बी की वैल्यू फाइंड करनी है, वो हमारे लिए पता ही नहीं है। तो पाइथागोरस, जब पेपर में क्वेश्चन आएगा तो इसी तरह से सॉल्व करते हैं। पहले जो चीज़ें दी होती हैं मैथ में, कोई क्वेश्चन किसी तरह का क्वेश्चन हो, सबसे पहले आपको जो चीज़ें दे रखी होती हैं उनको आप पहले नोट करेंगे, इसके बाद से फिर क्वेश्चन को करना शुरू करते हैं। तो पाइथागोरस प्रमेय से सबसे पहले जो काम करेंगे उससे पहले पाइथागोरस प्रमेय से हम ए बी की वैल्यू निकालेंगे। तो पाइथागोरस प्रमेय क्या होती है, ये क्या ए बी है, क्या ए बी इसमें क्या है, कर्ण है ना, तो कर्ण का स्क्वायर यानी कि ए बी का स्क्वायर बराबर लंब और आधार का स्क्वायर दोनों का, तो सी ए का whole square plus B C का होल स्क्वायर। क्लियर हुआ, ए बी का और सी ए और बी सी इसका जो स्क्वायर हो जाएगा। अब ए बी की वैल्यू यहाँ पे निकालनी है, तो ए बी स्क्वायर बराबर सी ए के वैल्यू लगा देंगे, कितना हो जाएगा चौबीस, चौबीस का होल स्क्वायर, बी सी यानी दस। देखिए ए बी स्क्वायर बराबर चौबीस जो होता है, पच्चीस का होता है कितना, पच्चीस पच्चीस होता है, पच्चीस गुणा पच्चीस का होल स्क्वायर होता है कितना छः सौ पच्चीस, चौबीस का हो जाता है आपका पाँच सौ छिहत्तर, चौबीस का स्क्वायर होता है पाँच सौ छिहत्तर और छब्बीस का होता है छः सौ छिहत्तर, पच्चीस चौबीस, ठीक है। तो पच, जो पच्चीस है मिडिल में छः सौ पच्चीस को वैसे, और उसके आगे वाले का छः सौ छिहत्तर होता है, पीछे वाले का पाँच सौ छिहत्तर होता है, ऐसा याद रखेंगे। आगे अगर आगे बढ़ेंगे पच्चीस से तो छः सौ छिहत्तर हो जाएगा, पीछे हटेंगे कितना हो जाएगा पाँच सौ छिहत्तर, ठीक है, छः सौ छिहत्तर पाँच छिहत्तर, चौबीस पच्चीस छब्बीस का याद रखेंगे। तो चौबीस का जो है क्योंकि ए छब्बीस वाला भी इसी में यूज होगा। तो चौबीस का हो जाएगा पाँच सौ छिहत्तर और इसका हो जाएगा दस का हो जाएगा सौ, तो दस की दो बार गुणा करेंगे कितना हो जाएगा सौ। तो अब पाँच सौ छिहत्तर में सौ जोड़ेंगे कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा छः सौ छिहत्तर। अब स्क्वायर है, स्क्वायर जो है यहाँ से हटके जब उधर जाएगा पक्षांतर करेंगे, जब घात का पक्षांतर होता है तो वो रूट के फॉर्म में चेंज हो जाती है जाके, यानी कि वर्गमूल में बदल जाएगा, वर्ग से वो वर्गमूल बन जाएगा। अगर घन होता तो घन से घनमूल हो जाता, ठीक है। तो स्क्वायर रूट की फॉर्म में चेंज हो जाएगा, ये जाएगा छह सौ छिहत्तर का अंडर रूट, यानी कि छह सौ छिहत्तर का वर्गमूल निकालना है। वर्ग तो छह सौ छिहत्तर है, उसका वर्गमूल कितना होगा, छब्बीस होगा, ठीक है। तो इसका ए बी का जो वर्गमूल, इसका छह सौ छिहत्तर जो ए बी की वैल्यू आ जाएगी वो कितनी आ जाएगी, छब्बीस आ जाएगी। यानी कि आपका ये जो कर्ण है वो कितना आ गया, छब्बीस आ गया। अब हमें निकालना है sine A cos A tan A, पहले इनको देखते हैं। तो भाई ए एंगल कहाँ है, ए एंगल जो है ना तुम्हारा, यही तो है ए एंगल, ये वाला ऊपर वाला तो है, ध्यान से देखेंगे ये वाला ए एंगल है। अब इसके सामने की जो भुजा होगी जे वाली, इसके सामने की भुजा क्या है, दस है ना, तो अभी आधार नहीं रहेगा इसके लिए, इसके लिए आधार नहीं हो जाएगा, अब ये लंब हो जाएगा और आधार हो जाएगा चौबीस इसके लिए, ठीक है। तो यहाँ पर लिखेंगे, अब कहानी चेंज हो जाएगी पूरी। तो यहाँ लिखेंगे पहले हम एंगल ए पर, एंगल ए पर यानी कोण ए पर क्या होगा, जो बीसी है आपका वो लंब हो जाएगा, लंब क्या हो जाएगा, लंब हो जाएगा आपका बीसी, ठीक है, लंब बीसी है जो कि कितना है आपका दस है। और जो एसी है, एसी यानी कि एसी जो है वो क्या हो जाएगा आपका, अब वो हो जाएगा आधार। अभी तक क्या था, अभी तक लंब था वो, अब हो जाएगा आधार। आधार क्या है, एसी, ठीक है। और एसी जो है, एसी की वैल्यू कितनी है, वो है चौबीस। कर्ण तो कर्ण ही रहेगा, कर्ण अपनी जगह पे रहेगा। कर्ण कितना है, कर्ण आया है आपका छब्बीस, ठीक है। अब निकालते हैं साइन, तो इसका sine A, sine cos tan, अभी नए नए तो फॉर्मूला कैसे याद रखें, तो भाई सिंपल है, लाल बटे कक्का लिख लो, क्लियर हुआ, लाल बटे कक्का यानी कि पहला साइन, Sin cos tan, इन्हीं तीन की तो वैल्यू निकालनी है केवल इस सवाल में, तो तीन ही लिख लो। तो पहला हो जाएगा लंब बटा कर्ण, साइन का हो जाएगा लंब बटा कर्ण, तो लिखेंगे साइन। एक चीज यह भी याद रखना कि एंगल बदल जाने से ये सूत्र चेंज नहीं होते हैं, एंगल बदल जाने से कभी सूत्र चेंज नहीं होता। ये मत सोचना कि भाई हमने एंगल बी लिख दिया तो अब एक काम करते हैं तो सूत्र कोई और हो जाएगा उसका, ऐसा कुछ नहीं होता है। सूत्र साइन के लगता है ना कि एंगल के लिए, ठीक है। सूत्र Sin_cos_tan यानी कि ये भुजाओं के अनुपात ही होते हैं, उसे एंगल से कोई मतलब नहीं है। सूत्र अपना सूत्र अपनी एक अपनी फॉर्म में रहता है। तो साइन ए बराबर हो जाएगा लंब बटे, तो साइन का जो मान है वो हो जाएगा लंब बटा कर्ण। लंब बटा कर्ण कितना, लंब कितना है इसमें, लंब है दस, कर्ण कितना है छब्बीस। अगर इसको काट लें, दो से काटेंगे, दो पंजे दस, दो से काटे दो एकम दो, दो तीन, यानी कितना आ गया पाँच बटे तेरह आ गया आपका आंसर। अब निकालते हैं कॉस ए का मान। कॉस ए का मान, कॉस का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, कॉस का हो जाएगा आधार बटा कर्ण, आधार बटे कर्ण। कॉस का हो गया आधार बटा कर्ण, तो इसका फॉर्मूला अब इसमें वैल्यू लगाएंगे, आधार कितना है चौबीस, कर्ण कितना है छब्बीस, काट लेंगे दो से, <coughs> दो एकम दो, दो दूनी चार, दो एकम दो, दो तीन छः, कितना आ गया बारह बटे तेरह। इससे ज़्यादा कट ही नहीं सकता, इससे ज़्यादा काटोगे तो पॉइंट में चला जाएगा मान, तो पॉइंट में ले जाने से कोई फायदा नहीं, क्योंकि पॉइंट की जरूरत भी नहीं है यहाँ पे निकालने की। तो टेन, टेन ए निकालेंगे, टेन ए का क्या हो जाएगा लंब बटा आधार, लंब बटा एल बटे ए, यानी कि लंब बटा आधार, तो ये हो जाएगा लंब बटे आधार, ठीक है। लंब कितना, लंब है हमारा दस, आधार कितना है चौबीस, ठीक। काट देंगे दो से, दो पंजे दस, दो एकम दो, दो दूनी कितना आ जाएगा पाँच बटे बारह। अब ये तो आपकी वैल्यू हो गई ए एंगल पे। अगर अब हम एंगल कितना लेना है हमको, sine B cos B tan B. अभी ए एंगल के तीन मान आपके, ये वाले तीन आपने ज्ञात कर लिए, ये वाले तीन आपने शुरू के स्टार्टिंग, बाकी आपके तीन बचे वो बी एंगल पे लेंगे, यानी कि बी एंगल कहाँ है, बी एंगल यही वाला तो लिया था हमने, ये वाला है बी एंगल। अब हो जाएगा लंब, अब चौबीस जो है वो लंब हो जाएगा और दस क्या हो जाएगा आधार हो जाएगा। तो इसी तरह से हम जैसे बी एंगल ए एंगल पे लिखा वैसे ही हम क्या लिखेंगे बी एंगल पर लिखेंगे कोण बी पर। अब लंब क्या है, लंब हो जाएगा ए सी जो कि है चौबीस और आधार कितना है दस और वो भी वो है बी सी, वो हो जाएगा दस और कर्ण तो कर्ण ही रहना है, तो कर्ण कितना है छब्बीस, ठीक है। और वो आपका क्या है, वो है तो वैसे आपका ए बी, ठीक है, लिख दे रहे हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं इसमें। तो ए हो जाएगा। अब साइन ए का वैल्यू मतलब अब एंगल भी तो चेंज करना है, तो ये हो जाएगा साइन बी कॉस बी और tan B, sine B cos B tan B हो गया। अब सूत्र ए वाले ये ऐसे ही रहेंगे, ये सूत्र वही रहना, ये इसको चेंज नहीं करेंगे। तो साइन बी का वैल्यू हो जाएगी, आ, निकालेंगे लंब बटा कर्ण, तो ये लंब कितना ए सी यानी कि चौबीस, ठीक है, तो ये जाएगा चौबीस बटे छब्बीस, काट लेंगे कितना आएगा, अभी अभी काटा था चौबीस और छब्बीस को कितना आया था बारह बटे तेरह आया था। अब ऐसे ही कॉस बी की वैल्यू निकालेंगे, कॉस बी तो उसमें हो जाएगा आधार बटे कर्ण, आधार कितना है दस, तो हो जाएगा आधार के कर्ण, ये ये आपका हो जाएगा दस बटे छब्बीस, यानी कि ये हो जाएगा पाँच बटे तेरह। काट लेंगे, दो से काट देंगे, दो पाँच, दो एकम दो, दो तिया। टेन बी को काटेंगे, लंब बटे आधार, लंब बटे आधार, लंब बटे यानी कि चौबीस बटा दस, यही तो होगा। काट लेंगे, कितना आ जाएगा, बारह बटे पाँच, ठीक है। बस इतना याद रखना है, एंगल गलत ना हो, जो एंगल ले रहे हैं उसी पे वैल्यू निकालनी है, आपकी वैल्यू सभी सही आएंगी। करके देखना इस तरह के क्वेश्चन आगे, और बुक में आपके दिया हो तो करके देखिएगा। और अगर वीडियो हमारा भी अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, वीडियो पूरा देखा है तो प्लीज़ कमेंट कीजिएगा और अपने दोस्तों को बताइए। अभी हमने आज तो पहला वीडियो है ट्रिग्नोमेट्री का ये, और इसके आगे फिर हम आपको सीरीज जब स्टार्ट हो रही है तो चलती ही रहेगी, ठीक है। और थैंक यू सो मच यहाँ तक देखा हो। जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, इंग्लिश क्लास भी आपकी आने वाली है अगली वीडियो में। थैंक यू और जल्दी मिलते हैं, तो बाय, टेक केयर, जय हिंद।